तो हेलो गाइस, क्या हाल चाल है आपका? I hope आप सभी ठीक होंगे। मैं आपका दोस्त iostechlog। तो आज आपका फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो में। तो आप जानते हैं कि capcut app की एडिटेड वीडियोस आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग में चल रही हैं और capcut app की एडिट की टेम्पलेट्स भी काफ़ी हेल्पफुल हैं इसमें। पर हमारे इंडिया में capcut app में टेम्पलेट्स शो ही नहीं हो रही हैं, तो उसका एक सिंपल सा सोल्यूशन मिल गया है। और आज की हमारी वीडियो का टॉपिक भी यही है कि capcut app की टेम्पलेट्स not showing problem. तो ये वीडियो एंड्रॉयड और आईफोन यूजर्स दोनों के लिए हेल्पफुल है, तो वीडियो को पूरा देखना ताकि कोई भी स्टेप मिस ना हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो चैनल पे नए हैं और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक और शेयर भी कर देना। तो चलिए और टाइम ना वेस्ट करते हुए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले आप capcut app को डाउनलोड कर लेना। अगर आईफोन यूजर्स को नहीं पता है कि आईफोन में capcut कैसे डाउनलोड करें तो मैंने डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दे दिया है, जाकर देख लेना। तो capcut app download करने के बाद इसको ओपन करना। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि टेम्पलेट्स की ऑप्शन पे हमें कोई भी टेम्पलेट शो नहीं हो रही है। तो इसके बाद आप अपने वी पी एन को ऑन कर लेना। वी पी एन आप कोई भी डाउनलोड कर सकते हैं। वी पी एन ऑन करने के बाद भी आप देख सकते हैं कि अभी भी कोई भी टेम्पलेट शो नहीं हो रही है। तो अब आप अपने गूगल को ओपन करें। आप यहां गूगल की जगह अपना कोई भी ब्राउजर ओपन कर सकते हैं और याद रहे कि आपका वी पी एन ऑफ ना हो। गूगल को ओपन करने के बाद वहां सर्च करें capcut template dot com. ये सर्च करने के बाद आपके सामने capcut templates की एक साइट ओपन हो जाएगी और आप यहां देख सकते हैं कि इस समय capcut app की जो वायरल टेम्पलेट्स हैं वो लगभग सभी यहां हैं। अब इन टेम्पलेट्स को यूज़ कैसे करना है, यहाँ आप जो भी टेम्पलेट यूज़ करना चाहते हैं उस पर क्लिक कर देना। उसके बाद वो टेम्पलेट ओपन हो जाएगी और यहाँ उस टेम्पलेट का एक वीडियो सैंपल भी दिया गया है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना और यहाँ लिखा है यूज टेम्पलेट, उस पर क्लिक कर देना और उसके बाद थोड़ी सी प्रोसेसिंग होगी और ये टेम्पलेट ओपन हो जाएगी। और आप यहाँ नीचे देख सकते हैं लिखा है यूज टेम्पलेट, उस पर क्लिक कर देना। तो क्लिक करने के बाद आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी और अगर आप यहाँ वीडियो सेलेक्ट करना चाहते हैं तो वीडियो सेलेक्ट कर लेना और अगर आप फोटोज से वीडियो बनाना चाहते हैं तो फोटोज को सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद नीचे लिखा है प्रीव्यू, तो उस पर क्लिक कर तो इसके बाद थोड़ी सी प्रोसेसिंग होगी और आपकी वीडियो बन जाएगी, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद आप ऊपर देख सकते हैं लिखा है एक्सपोर्ट, उस पर क्लिक कर देना और आपकी वीडियो सेव के लिए लोडिंग लेगी। लोडिंग पूरी होने के बाद आप ऊपर देख सकते हैं लिखा है डन, उस पर क्लिक कर देना और आपकी वीडियो सेव हो जाएगी। इसके बाद सब कुछ कट कर देना और आप यहाँ देख सकते हैं कि हमने अभी जो वीडियो बनाई थी वो गैलरी में सेव हो गई है। इसी तरह आप भी किसी भी टेम्पलेट को यूज़ कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो अगर आपको आईफोन से रिलेटेड या फिर कोई और प्रॉब्लम आती है तो कमेंट ज़रूर करना, मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाने की ज़रूर कोशिश करूंगा। तो आज की हमारी वीडियो यहीं खत्म होती है, जल्द ही मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.